हलो प्यारे दोस्तों कैसे हैं आप सभी दोस्तों आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि UN क्या करता है उसके कार्य क्या है इसका गठन क्यों किया गया था तो दोस्तों इस सभी की बारे में हम बात करेंगे लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे जही जवाब चैनल के एक वाक्य में आपको बताने की कोशिश करें, एक सेंटेंस में बताने की कोशिश करें, तो वो है कि पूरी दुनिया के अंदर शांती और अमन कायम बना करके रखना, तो इसका जो गठन है वो 1945, 1945 में हुआ था, जब Second World War खतम हुआ था और पूरा का पूरा युरोब जो है, वो पूरी तरीके से वरबाद हो जुका था, और सारे ही देशों को खैर बहुत जदा हानी पहुचे थी, तो उसके बाद कोई ऐसा बड़ा वार ना हो, दुनिया के अंदर शांती जो है, वो बनाए रखी जा सके, इसके अलावा जो कंट्रीज के बीच में कॉन्फिक्स होत हैं और चोटे कंट्रीज भी हैं, उनका इसके अंदर जो है, वो सहबाग होता है, वो इसके मेंबर्स हैं, तो बेसिक लिए अगर देखा जाए, तो इसका जो सेकरेटरी जनरल होता है, उसका इसको चलाने में बहुत बड़ा योगदान होता है, इसके अलावा जो यूएन body council के मेंबर्स होते हैं, उनका भी बहुत बड़ा योगदान होता है, यानि के अलग-अलग countries के जो delegates होते हैं, उनका भी यहां पर बहुत बड़ा योगदान जरूर रहता है, तो दोस्तों आब इनका अगला काम देखते हैं, तो अगला काम यह है, कि पूरी दुनिया के अं कहीं भी human rights का अगर violation हो रहा है तो उसके खिलाफ जरूर कारवाई करती है उसके लिए बातचीत जरूर करती है उसके लिए आवाज उठाती है क्योंकि ऐसे बहुत से countries है जहां पर जो है वो अभी भी dictatorship चल रही है और वहां पर human rights का बहुत ज़ादा exploitation हो रहा है लोगों को उनक कोई भी है याना कि वो किसी भी वर्ण का आदमी हो किसी भी country में रहता हो हर एक आदमी को जो है वो basic human rights जरूर मिलने चाहिए और उनका violation कही भी नहीं होना चाहिए तो इसके लिए ये जो UN है वो काम करता है इसके अलावा इनका और एक काम है कि humanitarian aid पहुचाना तो humanitarian aid मतलब क् underdeveloped countries हैं जहां पर कुछ-कुछ रोग ऐसे होते हैं कुछ-कुछ diseases ऐसे होते हैं जहां पर उनका इलाज नहीं हो पाता है यह वहां के लोग इतने गरीब हैं कि उसका इलाज जो है वो अपोर्ड नहीं कर पाएंगे तो ऐसे में वहां पर humanitarian grounds पर ये लोग voluntary उन तक जो है वो health services पहुचाते हैं उनकी तरफ जो है वो सारी basic सुविदाय जो है वो पहुचाने की कोशिश करते हैं और उनको treatment वहां पर देते हैं दवाईया देते हैं तो ये काम करना भी इनके एक list में आता है तो दोसो सबसे पहले जो humanitarian aid गई थी वो world war 2 के बाद यूरोप की कई सारी countries में गई थी क्योंकि सबसे जादा हानी जो है वो यूरोप में हुई थी तो humanitarian aid के उपर वो countries बहुत जादा rely हो रही थी उनको बहुत जादा जरूरत थी और तब वहां पर वो war से उभरने के लिए UN की तरफ से उनको काफी सारे humanitarian aid भी दी गई तो humanitarian aid में जो है वो सिर्फ और सिर् जादा है क्योंकि जैसा कि आपको बता है कि second world war के बहुत सारी हानी होई थी पूरी की पूरी countries के अंदर के जो भी कोई इमारते बाकी सारी चीज़े infrastructure जो था वो बरबाद हो चुका था लोगों को अलग-अलग बीमारिया लग चुकी थी बहुत सारे घायल हुए थे बहुत प्रावा sustainable development को promote करना ये भी इनका एक agenda है तो अलग-अलग countries के अंदर जहां पर basic infrastructure नहीं है यह कुछ special requirements है ऐसी जगाहों पर जो है वो development कैसे की जाए जो की sustainable हो जो की long term में लोगों की काम आए ऐसी development ना हो जो की बस time being के लिए की गई है और फिर जो भी कोई problem है वो वैसा का तो ऐसा नहीं वहाँ पर जो है वो sustainable development के लिए ये लोग जादा से जादा promote करते हैं अलग-अलग countries को aids देते हैं वहाँ पैसा देते हैं ताकि वहाँ पर basic infrastructure वगयरा बन सके तो कई ऐसी African countries हैं जहां पर ऐसी तरीके की aids जो है वो देने की ज़रुवत पड़ती है क्योंकि वहा पर development करना वहाँ पर basic infrastructure खड़ा करना वहाँ के लोगों को सुविदा देना इसके लिए जो है वो sustainable growth की बहुत जादा जरूरत है तो उसको भी ये लोग promote करते हैं इसके अलावा दोस्तों आखरी इनका काम जो है वो ये है कि international law को जो है वो बना करके रखना तो कुछ international laws बने ह हुए हैं जिनको पूरी दुनिया को follow करना पड़ता है दुनिया का फिर वो कोई भी country हो कोई भी देश हो उनको international law जो है वो वहाँ पर follow करना होता है तो UN का सबसे बड़ा काम ये है कि ये जो international laws है उनको कोई भी violet ना करे अगर कोई violet कर रहा है तो उनको उसके बारे में alert किय जाए अगर फिर भी नहीं मानते हैं तो उनके उपर कारवाई की जाए ये इनका सबसे main यहां पर काम होता है तो international court जो है वो भी UN के अंदर ही होता है तो बड़ी बड़ी countries जो है जब उनके अंदर कोई वहाँ पर clashes होते हैं तो वो लोग जो है वो UN की तरफ अपना रुख करते हैं वहाँ पर जाकर के अपने न्याय के लिए गुहार लगाते हैं और फिर UN जो है वो वहाँ पर कुछ न कुछ फैसला देता है और ज्यादा तर तर तो पर जो है वो दोनों ही countries को शांद रहने की वहाँ पर नसीहत देता है कि आप शांती से इस मसले को शुल जाने की कोशिश करें कहीं भी खून खराबा ना हो युद्ध जैसा माहल ना बने पूरे दुनिया में इसका जो है वो असर देखने को मिलता है उसकी विजह से तो कहीं ने कहीं वार को अवाइड करना और इंटरनेशनल लॉस के अनुसार वहाँ पर न्याय देना ये काम UN का जरूर होता है दोस्तों अगर इनके में बॉडी की हम बात की जाए तो काफी लंदी फेरिस्थ है तो यहां पर इनकी में बॉडी होती है जनरल असेंबली तो उनका एक जनरल असेंबली प्रेसिडेंट होता है इसके अलावा सिक्यूरिटी काउंसिल होता है उसका भी एक जिसका अभी मैंने आपके सामने जिक्र किया जहाँ पर बड़ी बड़ी कंट्रीज जो है जब उनके अंदर कोई कॉइप्लिक्ट होता है तो उनी की तरफ रुख करते हैं इसके अलावा अगर देखा जाए तो सेकरेटरियेट भी है जिसका एक सेकरेटरी जनरल भी होता है इ इनका जो में आफिस है वो यहाँ पर नियू यॉर्क के अंदर है इसके अलावा जिनेवा के अंदर भी एक आफिस है साथी साथ नाइरोबी में आफिस है वियन्ना में आफिस है यून सिस्टेम डिरेक्टरी ये भी एक अलग डिपार्टमेंट है यून सिस्टेम चार्ट इनके पास होता है, ग्लोबल लीडर्शिप का भी एक डिपार्टमेंट है, UN Information Centers भी अलग-अलग पूरी दुनिया में इनके मौजूद है, इनकी अगर resources और services की बात की जाए, तो उसकी list तो इससे भी जादा लंबी है, सभी मैं आपको पढ़ करके सुनाता हूँ, Emergency Information इनकी तौर से मिल सकती है, अभी COVID-19 के उपर भी Information ये लोग देते हैं, जहां पर कोई wrongdoing हो रहा है, तो उसके बारे में रिपोर्ट करते हैं, याने कि अगर कही पर कुछ गलत हो रहा है, तो उसके बारे में सबसे पहले ये लोग रिपोर्टिंग करते हैं, इनके पास रिपोर्ट जाता है, उसके खिलाप ये लोग आवाज उटाते हैं, इसके अलावा Meetings और Events भी इनके होते हैं, UN का एक Journal भी प्रकाशित किया जाता है, Other Documents भी इनके होते हैं, Guidelines for Gender Inclusive Language, तो इसके लिए भी ये लोग जो है वो Guidelines वगएरा जारी करते हैं, इसके अलावा Databases भी ये लोग प्रोवाइड करते हैं, जैसे भी ज़रुरत पड़े, Libraries हैं इनकी, UN Libraries भी है, UN Chronicle नाम का भी एक Department है, Africa Renewal ये भी एक अलग Document आता है, UN का Ear Book भी आपको मिल सकता है, मतलब ये चपता है, Bookshop भी इनका है, इसके अलावा Publications for Sale है, याने के उनकी तरफ से जो भी कोई Publications आते हैं, अलग-अलग Information वगएरा आती हैं, इसके अलावा NGOs के लिए भी अलग से इनके जो है वो Issues होते हैं, इसके अलावा Visitor Services ये लोग देते हैं, Exhibits होते हैं इनके, Employment भी UN की तरफ से की जाती है, इसके अलावा Internships भी ये लोग Offer करते हैं, Model UN करके अलग इनका पब्लिकेशन भी आता है, UN Archives हैं, इसके अलावा UN Audio Visual Library भी इन्होंने अब डेवलप कर ली हैं, UN Card, UN Card मतलब 11 अलग-अलग UN के बारे में जो है, वो Facts इसके अंदर दिये गए हैं, और आखिर में आता है, How to Donate to the UN System, याना कि कोई भी आदमी अगर UN को Donate करना चाहे, तो उसके उपर Information भी आपको इनी के Website पर या इनके Centers पर मिल जाएगी, इनके अगर Key Documents की बाद की जाए, तो UN Charter नाम का इनका एक Document है, Universal Declaration of Human Rights, ये भी इनका एक Document है, जो की Public कर दिया गया है, इसके अलावा Convention on the Rights of the Child, तो बच्चों के लिए जो Rights हैं, उनके लिए भी इनका Document आता है, और State of the International Court of Justice, इसके लिए भी इनका Document जारे किया गया है, दोसों, इनकी News और Media Handles कुन से हैं, वो भी आपको बता देते हैं, Awake at Night Podcast, ये इनका एक Channel है, इसके अलावा News, Press Releases भी ये लोग करते हैं, Briefings भी UN की तरफ से किये जाते हैं, इनके Spoke Person भी इनकी तरफ से बात करते हैं, फोटोज आते हैं, इनके अलावा इनका UNIFP नम का भी एक Handle है, वेबकास्ट भी इनकी तरफ से होते हैं, विडियोज भी ये लोग जारी करते हैं, UN in Action नम का भी एक Channel है इनका, इसके अलावा Social Media के उपर भी इनके अलग-अलग Handles है, और इसके अलावा The Essential UN नाम का भी इनका एक Handle है, हम ऐसा क्या सकते हैं, दोस्तों बात करें इनके Issues और Campaigns के बारे में, यानि के कौनसे कौनसे इन्होंने Campaigns चलाए हैं, कौनसे कोनसे Issues के उपर काम किया है, तो इसकी बहुत बड़ी लंबी Fairest है, वो भी आपको बता देता हूँ, Global Issues के उपर Obviously इन्होंने काम किया है, Observances के उपर काम किया है, 75th Anniversary of United Nations, तो इसके लिए भी इन्होंने Campaigns चलाया था, Sustainable Development Goals के लिए भी लोग Campaigns चलाते हैं, Climate Change के लिए Major Campanning इनकी होती है, Disability Inclusion Strategies इनकी है, Women Rise for All नाम का एक Campaign इन्होंने चलाया था, UN and Sustainability इस नाम से भी इन्होंने Campaign चलाया था, Action for Peacekeeping जिसको A4P भी कहा जाता है, Global Seize Fire के नाम से भी इन्होंने Campaign चलाया था, तो अलग-अलग Countries के अंदर जो है, वो जो तनाव बना हुआ रहता है, Borders की उपर जहांपर, Seize Fire बार-बार तोड़ा जाता है, Firing होती है, इसका सबसे बड़ी आया एक्जामपल, इंडिया और पाकिस्तान, जहांपर पाकिस्तान की और से बार-बार Seize Fire को तोड़ा जाता है, तो इसके लिए भी इन्होंने Campaign चलाया था, इसके अलावा अगर बात की जाये तो, Democratic Rights के लिए भी इन्होंने Campaign चलाया था, Rule of Law के लिए Campaign चलाया था, Refugees and Migrants, याने कि जो लोग विस्तापित हैं, अलग-अलग Countries में जाते हैं, उनके लिए भी इन्होंने जो है, वो मुहीम चलाया थी, इसके अलावा, Action to Counter Terrorism, तो Terrorism एक बहुत बड़ी समस्या है, तो उससे Counter करने के लिए भी, इन्होंने बहुत बड़े पैमाने पर Campaign किया था, उसके लिए कदम उठाये थे, Victims of Terrorism के लिए भी, इन्होंने एक अलग से Campaign चलाया था, Child and Armed Conflicts, इसके लिए भी Campaign हुआ था, Violence Against Children, इसके अलावा, Sexual Violence in Conflict, Violence Against Women and Girls, तो यह एक Spotlight Initiative था, Preventing Sexual Exploitation and Abuse, याने कि किसी का भी जो है, वो लेंगिक तौर पर, वहाँ पर सोशन ना हो, इसके लिए भी Campaign चलाया गया था, इसके अलावा, Messengers of Peace करके भी, इन्होंने एक Campaign चलाया था, Secretary General's Roadmap for Digital Cooperation, तो इसके लिए भी यह लोग काम करते हैं, कि यह Digital Cooperation सारे World के अंदर, हर एक Country के बीच में हो, इसके लिए भी यह लोग कोशिश करते हैं, और आखरी है Digital Financing Task Force, तो हर एक Country को digitally finance किया जाए, इसके लिए एक अलग से Task Force भी इन्होंने बना रखा है, तो दोस्तों यह सारे UN के कारियो होते हैं, और अब तक इन्होंने क्या क्या कार किया है, यह भी आप इस वीडियो के माध्यम से जो है, वो आई होप जान चुके होँगे, तो बस दोस्तों, आँच के वीडियो में इतना ही, आई होप आप जान चुके होँगे अब, कि UN को क्यों गठित किया गया था, इनके main कारिये कौन से होते हैं, तो दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है, काम का लगा है इंफोर्मेटिव लगा है तो दूस्तों वीडियो को लाइक करना बिलकुल न भूले